Hello guys welcome to my channel Himani physics tutorials guys जैसे कि मैंने आपको बोला था कि हमारा जो यूनिट वन electrostatics है, वो हमारी, उसका जो चैप्टर वन है electric charges in electric charges वो हमारा कंप्लीट हो चुका है। ओके तो जो उससे रिलेटेड जो भी बेसिक टॉपिक्स है, वो मैंने इससे पहले वाली वीडियो में आपको समझाए। अब अब हम बात करेंगे हमारे न्यूमेरिकल्स की। देखिए, अगर आपको सिर्फ़ बोर्ड में पास होने के लिए जो कंटेंट चाहिए तो आप मेरी सारी वीडियोस देख सकते हो, उसमें प्रॉपर आपको नोट्स भी प्रोवाइड करा है मैंने आपको और अच्छे से एक्सप्लेनेशन भी दिया है, जहाँ पर भी आपको कोई प्रॉब्लम होती है तो प्लीज़ आप कमेंट करना मत भूलिए, आप ज़रूर मुझसे पूछिए I will try to solve your problems now अब हम बात करेंगे हमारे coulombs law से रिलेटेड कुछ न्यूमेरिकल्स के। टॉपिक वाइज हम न्यूमेरिकल्स भी करेंगे अब फ़र्स्ट चैप्टर के। तो अभी की जो वीडियो होगी उसमें मेन फोकस हमारा न्यूमेरिकल पार्ट पे होगा। सो, आपकी स्क्रीन पे क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन हमसे कहता है कि हमारे पास दो पॉइंट चार्जेस हैं जिनका मैग्नीट्यूड क्यू है। ठीक है, दोनों का मैग्नीट्यूड सेम है, उनको हमने एक सर्टेन डिस्टेंस पे रखा हुआ है। तो क्वेश्चन ये कहता है कि how much charge should be transferred from first to second so that force between them reduces by 25%. बहुत आसान क्वेश्चन है। देखिए, हमारे पास दो पॉइंट चार्जेस रखे हुए हैं जिनका मैग्नीट्यूड दोनों का, एक पॉइंट चार्ज ये है और दूसरा पॉइंट चार्ज ये है और दोनों का मैग्नीट्यूड क्यू है, दोनों की वैल्यू सेम है, जिनको हमने कुछ डिस्टेंस से सेपरेट करके रखा हुआ है, ठीक है? ये हमारी आर डिस्टेंस से हमने इसे रखा हुआ है। तो क्वेश्चन ये कहता है कि किसी भी एक बॉडी में से दूसरी बॉडी में, फ़र्स्ट से सेकंड में हमें कितना चार्ज ट्रांसफ़र करना पड़ेगा कि जो इन दोनों के बीच का फोर्स है, जो भी फोर्स हमारी लग रही होगी, जो फोर्स होगी, इसका सॉल्यूशन है, फोर्स जो भी होगी वो हमारी कितनी हो जाए, रिड्यूस होकर 25 परसेंट हो जाए, ठीक है? तो ये हमारा क्वेश्चन कह रहा है। तो हमें सबसे पहले पता है कि देखिए हमारे पास क्या होता है, सिंस हमें पता है कि फोर्स coulombs law से हमारी कितनी निकलती है, force F is equals to one upon four pi epsilon naught, ठीक है? आ, ये हो गया हमारा क्यू इंटू क्यू होता है ना, तो यहाँ पे हो गया हमारा Q square upon R square. ये हमारे उस फोर्स फॉर्मूले से, coulombs law से, according to Coulomb's law, Coulomb's law से हमारा ये आ गया। तो ये हमारी पहली इक्वेशन बन गई, ठीक है? ये हमारा पहला केस सॉल्व कर लिया। अब दूसरी बात उसने हमसे क्वेश्चन में क्या बोली है, उसने ये बोली है कि मान लीजिए, तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले हमने मान लिया कि जो हमारा चार्ज ट्रांसफर हुआ होगा फ़र्स्ट से सेकंड में, वो मान लीजिए हमारा एक्स है, तो हम लिख लेंगे let X charge is transferred from first to second, then तो क्या हो जाएगा यहाँ से हमारा जो हमारा, अ, क्यू वन डैश हो जाएगा वो क्यू माइनस एक्स हो जाएगा, और जो हमारा क्यू टू डैश हो गया वो हमारा क्या हो गया, अ, क्यू प्लस एक्स हो जाएगा। वो कैसे, देखिए, देखिए क्यू वन डैश हमारा वो चार्ज है जो चार्ज हमारा इसमें से निकलने के बाद, इसमें से एक्स अमाउंट ऑफ चार्ज हमने निकाल दिया है, ठीक है। मान लिया कि एक्स अमाउंट का चार्ज अगर ट्रांसफर है तो इसका मतलब इसमें से एक्स अमाउंट ऑफ चार्ज निकल गई है, तो वो क्यू माइनस एक्स हो गया, इस क्यू माइनस एक्स को हमने क्यू वन डैश मान लिया, ठीक है। इसी तरीके से इसमें क्या होगा, वो चार्ज ऐड हो जाएगी, तो ये क्यू प्लस एक्स हो गया और इसे हमने क्यू टू डैश मान लिया, ठीक है। और क्वेश्चन के अकॉर्डिंग उसने हमें बोला है कि जो हमारा फोर्स है उसे हमने एफ डैश मान लिया। अब वो हमारा कितना रिड्यूस हो गया, twenty five percent, that is zero point seven five percent of F, ठीक है, sorry zero point seven five of X इतना हो गया। तो इसका मतलब ये कितना हो गया, इस zero point, uh, this is zero point seven five, हम इसे थ्री बाई फोर लिख सकते हैं, three by four times of F. तो यहाँ से हमारा ये जो एफ डैश आ गई है वो इतनी आ गई है, ठीक है। Then अब हमारा क्या होगा, अब हम वो फॉर्मूला जो है हमारा इस पे लगाएँगे, three by four F is equals to coulombs लगाएँगे, वो हो गया हमारा one upon four pi epsilon naught, ये हो गया हमारा Q square minus R square upon R square, ये हमारा ये हो गया। तो ये हमारी बनी इक्वेशन नंबर टू। इस वाले केस के लिए हमने माना, जो फर्स्ट केस था जो हमें गिवन था उसके लिए हमारी जो फोर्स आई थी वो हमारी इतनी आई थी, ठीक है। और जो हमारा सेकंड केस है उसके लिए हमारी फोर्स अब इतनी आई थी। नाउ अब हम सॉल्व करेंगे इन दोनों इक्वेशंस को। वो कैसे हम करेंगे इन दोनों इक्वेशंस को आपस में डिवाइड, तो हम क्या करेंगे, ये हमारी इक्वेशन टू है, इसे हम इक्वेशन वन से डिवाइड करेंगे, ओके। तो डिवाइड करेंगे तो यहाँ से हमारा कितना आ जाएगा, three by four Q square minus R square upon Q square, वो चीज़ें बाकी कैंसिल आउट हो गई हैं, ठीक है। तो यहाँ से हमारा बच्चा अब ध्यान दीजिएगा, यहाँ से हमारा बच्चा थ्री बाय फोर हमने इधर की साइड रखा एंड जो बाकी, अ, ओके थ्री बाई फोर इधर ही रहा और इधर साइड बचा हमारा one minus X square upon Q square. How, अ, क्योंकि हमने सॉरी ये हो गया one minus X square upon Q square, हमने इसे सेपरेट कर लिया, ठीक है। अब हमारे पास क्या बचा यहाँ से, जो हमारा, अ, X square upon Q square है वो हो गया हमारा one minus three by four, दोनों हमने टर्म्स एक्सचेंज कर ली। अब यहाँ से हमारा जो x square upon Q square है वो आया वन बाय फोर, इसे सॉल्व करने के बाद फोर वन जो four, four minus three is one, one by four. हमें निकालना है हमारा एक्स, तो एक्स निकालने के लिए हम ये वाली टर्म इधर ही रखेंगे एंड जो हमारा क्यू स्क्वायर अपॉन फोर। अब हम क्या करेंगे, दोनों साइड क्या कर लेंगे, रूट ले लेंगे, taking root on both side.
both sides. तो यहाँ से हमारा क्या हो जाएगा, under root of x square is equals to under root of Q square upon four को हम लिख सकते हैं टू का स्क्वायर। अब हमें पता है एक्स, इसका जो हमारा रूट आता है वो आ गया एक्स, इसका रूट आ गया क्यू और इसका आ गया हमारा टू। तो हमारा जो आंसर आया, जो हमारा चार्ज ट्रांसफर होगा, इतने अमाउंट ऑफ चार्ज हमें ट्रांसफर करना पड़ेगा फर्स्ट वाले से सेकंड वाले पे, तो कि हमारा जो उन दोनों की फोर्स होगी वो रिड्यूस होकर 25% मतलब हमारी वो चार्ज रिड्यूस हो जाएगी। तो दिस इज योर आंसर। मैं आपको एक क्वेश्चन दे रही हूँ, वो क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क है, वो उसे आपको खुद फाइंड आउट करना है। ओके, अगर नहीं आएगा तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, मैं आपको उसका भी सॉल्यूशन फिर दूँगी। ओके, तो क्वेश्चन ये है कि एक सर्टेन चार्ज है हमारे पास, a certain charge Q is divided into two parts. दो पार्ट्स में हमारा एक चार्ज हमने डिवाइड किया हुआ है, वो पार्ट्स हमारे Q and capital Q minus small Q. Okay, and और इसे हमने कितने डिस्टेंस पर रखा हुआ है, kept at a certain distance of, ठीक है, मतलब सर्टेन डिस्टेंस पे हमने रखा हुआ है, सॉरी, इसे हमने एक पर्टिकुलर डिस्टेंस पे रखा हुआ है। अगर उनके बीच की फोर्स, ठीक है, हमें निकालनी है। ओके, क्वेश्चन ये कहता है कि force between them is maximum, अगर उनके बीच की फोर्स मैक्सिमम होगी तो कुछ कंडीशंस आपको वो प्रूफ करनी है। If force between them is maximum, okay, then, then हमारे पास पहला जो ऑप्शन है वो है capital Q by small Q is equals to four by one. दूसरा ऑप्शन है इसका capital Q by small Q, that is ratio इन दोनों का, वो हमारा टू बाय वन है। और जो थर्ड है वो capital Q by small Q is equals to three by one and D option is capital Q by small Q is equals to one by three. तो ये क्वेश्चन आपको खुद ट्राई करना है। ओके, इसका सॉल्यूशन अगर आपको चाहिए तो आप इसके बाद वाली वीडियो में इसका सॉल्यूशन देख सकते हैं। पहले आप इसे खुद ट्राई कीजिएगा, then after that visit that second one. Okay, and next video में हम पहले ये वाला क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, देन उसके बाद हम अपने बाकी के क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। Thank you.